Hello students, आज के वीडियो में हम discuss करेंगे chain rule differentiation में chain rule कैसे use होता है और ऐसे कौन से function है जिनको differentiate करते समय हम chain rule का use कर सकते हैं वो सब आज हम इस वीडियो में discuss करेंगे chain rule के बारे मैं आपको बता देता हूँ कि हमारे पास जो chain rule होता है वो क्या होता है हमारे पास कोई function है y is equals to अब यहां से आप देखे u of v of x अब यहां से आप देख पा रहे हैं कि हमारे पास जो first function है वो तो u है ठीक है ना और second function है वो क्या है हमारे पास vx है यानि composite है किसका v का और u का तो जो composite functions आएंगे हमारे पास उनके लिए हम किसको use करेंगे chain rule को use करेंगे अब composite function का मतलब आप यहां पे इस छोटे से example से समझ ले कि अगर हमारे पास sin x square आता है ठीक है अब actually हमारे पास function क्या होता है sin x होता है लेकिन इस x को किसने replace कर दिया x square ने क्या कर दिया replace कर दिया तो यहां पे sin x की जगे क्या आ गया x square आ गया ठीक है तो यहां पे यह इसका क्या हो गया composite function हो गया तो यहां पे हमारे पास कितने होंगे two functions होंगे यहां पे two और more than two functions भी हो सकते हैं तो ऐसे जो functions होंगे जिनके अंदर x की जगह है अंदर कोई function क्या हो put किया हुआ हो ठीक है ना और उस function में दूसरे वाले में उसके x की जगह कोई और तीसरा function क्या हो put किया गया हो तो ऐसे हमारे पास जो functions होंगे उनके लिए हम किसको use करेंगे chain rule को use करेंगे और chain rule को use करके हम differentiation कैसे करेंगे उसको हम यहाँ पर discuss कर लेते हैं तो यहाँ से आप देखो कि जब हमारे पास first function कौन सा है u और second इसके अंदर कौन सा है v ठीक है तो हम इसको differentiate करेंगे with respect to x तो हमारे पास क्या आएगा dy by dx तो यहाँ पर सब से पहले जो बहार function है पहला function है ठीक है ना उसका हम differentiate करेंगे तो d upon dx किसका u of v of x का ठीक है उसके बाद हमारे पास जो अंदर function है second function उसका हम क्या करेंगे product के अंदर differentiate करेंगे उसको ठीक है तो इस तरीके से हमें क्या करना है इसको differentiate करना है, पहले तो complete function को क्या करेंगे, differentiate करेंगे, फिर product में क्या करेंगे जो अंदर function है second, जो x की जगे put किया गया है, उसका हम क्या करेंगे, differentiate करेंगे उसको ठीक है, अगर हमारे पास third भी कोई function है, जो अंदर वाले function में x की जगे put किया गया है ठीक है न उसको फिर फिर product में लिखे फिर हम उसका क्या करेंगे differentiate करेंगे तो is non as chain rule ये हमारे पास क्या है chain rule है ये जो differentiate करने का जो तरीका है in composite function का वो हमारे पास क्या है chain rule है ठीक है तो ये हमारे पास क्या होगा chain rule फिर से भी एक बार revise कर देता हूँ कि यहाँ पे 2 और more than 2 function का composite होगा जिसके अंदर first function होगा उसके x में second function put up होगा या फिर third function है तो second function के अंदर जो x आता है उसके जगे हमारे पास third function put up होगा उसको हम क्या करेंगे उसका derivative करेंगे तो यहाँ पे पहले first function का derivative हो जाएगा complete का फिर product फिर second का और अगर हमारे पास इस x की जगे third function और होता तो product में third function का भी यहाँ पे क्या हो जाता product हो जाता ठीक है तो इस तरीके से हम इसको क्या करेंगे differentiate करेंगे अब यहाँ पे हम question ले रहे है ठीक है ना अब सबसे पहले एक छोटा सा question यहाँ पे ले लेते हैं कि हमारे पास जो function है वो क्या देखें sine x square ही ले रहे हैं क्या ले रहे हैं sine x square तो आप देखें हमारे पास तो function क्या होता है sin x होता है तो मैंने क्या कहा था पहला function हमारे पास कौन हो गया sin हो गया ठीक है उस x की जगे क्या put up है x square ठीक है ना उसकी जगे क्या put up अपने पास है x square है तो यहाँ पे आप देखें इसको करने के दो तरीके पहले हम क्या बात करेंगे let हम क्या कर लेंगे u हम किसको ले लेंगे sin को ले लेंगे तो यह क्या हो जाएगा v और v हमारे पास क्या हो जाएगा x square तो हमारे पास क्या हो गए दो function हो गए ठीक है तो यह अलग अलग function हो गए अब हम इसका differentiate करेंगे ठीक है और फिर किसका differentiate करेंगे, इसका differentiate करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे आप, अब आप समझ ले इसको, तो dy upon dx, ठीक है न, तो पहले किसका, इस function का, तो हमारे पास क्या आएगा, sin x का क्या होता है, cos और v की value कितनी है, x square, तो यह x square होगी, ठीक है न, अब फिर into में, किसका differentiate करेंगे अपन, d upon dx, किसका, x square गा, तो हमारे पास यह क्या हो जाएगा, finally, हमारे पास हो जाएगा, dy by dx, इसका कितना हो जाएगा, x square गा, 2x, तो यह आजाएगा, 2x, और cos x square, तो इस तरीके से हम इसको क्या करेंगे, differentiate कर लेंगे, ठीक है, पहले कौन से function, first, ठीक है न, फिर कौन से वाला, तो इसको हम क्या ले रहे, u, तो u का differentiation क्या हो गया, sin v का cos, v तो x square है, तो cos x square, ठीक है, अब किसका v का product के अंदर, तो x square है, कितना हो जाएगा, 2x, तो 2x और cos x square, तो इस तरीके से हम इसको use करेंगे, अब हम different different type के questions लेते हैं, और उसके 3 हम इस chain rule को समझते हैं, और chain rule के 3 हम क्या करते हैं, differentiation करते हैं, अब यहां से आप देखें, हमारे पास क्या है, question number first, में हम different different type के questions ले रहे हैं, तो यहां से देखो, हमारे पास अगर log sin x है, ठीक है, यहां पे log root a square plus x square है, फिर हमारे पास log x plus root a square plus x square है, ऐसे हमारे पास अलग-अलग functions है, जैसे log के अंदर, अब हमें इनको क्या करना है, differentiate करना है, अब differentiate करेंगे, तो आप आप देखें, कि क्या ही हमारे पास chain rule वाले function है, जिनमें हम chain rule यूज़ कर सकते हैं, तो देखो, हमारे पास बाहर कौन है, log x है, log है, यहनि x आना चीए, यहां पे, x की जगे हमारे पास क्या आ गया, sin x आ गया, तो हमारे पास दो function हो गए, एक तो कौन सा, log x, और दूसरा हमारे पास कौन हो गया, sin x, ठीक है, ऐसे आप इसमें देखें, log है, अंदर हमारे पा स्कूर प्लस कितना है, root a square प्लस x square, जबकि क्या होना चीए, does root x होना चीए, us x की जगे जगे क्या आ गया, a square प्लस x square, तो यहां पर हमारे पास कितने functions है, three functions है, पहले तो log, फिर root, और फिर root के अंदर क्या है, a square प्लस x square, ऐसे जब हम इसमें बात करें, log x plus root a square plus x square, तो प दूसरे वाला अंदर X की ज़िए क्या है? X प्लस रूट A स्क्वाइर प्लस X स्क्वाइर ठीक है न? इस इनको हम डिफ्रेंशेट करते है चैन रिूल से तो देखो, since Y is equals to हमारे पास क्या है? लॉग साइन X तो सबसे पहले हम क्या करेंगे? दिफ्रेंशेशन विद रेस्पेक्ट टू X तो हमारे पास क्या हैगा? दी वाई बाई दी एक्स सबसे पहले बाहर कौन है? लॉग X के तरीके से तो लॉग X का क्या होगा? यानि यहाँ पे दिफ्रेंशेशन करेंगे अपन लॉग साइन X का ठीक है? पहले फिर इसके अंदर X की जगा कौन है? साइन X फिर इंटू D upon DX किसका करेंगे अपन? साइन X का क्योंकि second function हमारे पास कौन है? साइन X है तो यह हमारे पास क्या हो गया? D Y by D X तो यहाँ पे आप देखें इसका differentiation करेंगे तो लॉग X का क्या होता है? 1 upon X होता है तो यहाँ पे X की जगा कौन है? साइन X तो 1 upon साइन X ओके? X की जगे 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 वेलियों उसको यहाँ put up कर लेगे अब हम बात करते हैं किसकी? साइन X साइन X का क्या होगे अपने पास है? कोस X ठीक है? तो अब हमारे पास जो D Y by D X है वो हमारे पास क्या आ गया? कोस X upon साइन X तो यह क्या हो जाएगा? कोट X तो यह हमारे पास क्या हो गया? लॉग साइन X का डिफरेंशेशन हो गया विद चैन रिउल ठीक है? यह प्रोसेस रहेगा लॉग X का होगा पहले यहनि लॉग का होगा वन अपन X X को किसने रिप्लेस किया हुआ है? साइन X ने तो यहाँ पे साइन X आ जाएगा फिर इन टू फिर साइन X का कोस X कोस अपन साइन कोटेक्स इस तुरीके से हम इसको डिफ्रेंशेट कर लेंगे अब हम बढ़ते दूसरे कोस्चन में अब यहाँ से आप देखें कि हमारे पास जो सेकेंड कोस्चन है वो हमारे पास क्या है? रूट A स्क्वेर प्लस X स्क्वेर ने प्लस कर रखा है किसको? X को तो DY by DX with respect to X तो सबसे पहले कौन है? लॉग है तो लॉग का 1 upon X तो पहले complete का क्या करेंगे? differentiation पहले लिख लेते हैं process के अंदर उसके बाद हम उसका क्या करेंगे? differentiation करेंगे तो यहाँ पे अब product में कौन है? अब X को किसने replace किया हुआ है? D upon DX किसने? root A square और X square अब हमारे पास तो root X होता है ना अब X को किसने replace किया हुआ है? A square plus X square ने इंटू D upon DX क्या आएगा? A square plus X square ठीक है ना? तो यह हमारे पास आएगा अब हम इसको क्या कर लेंगे? differentiate कर लेंगे तो D Y by DX तो देखो क्या है गा? log X का 1 upon X X क्या है अमारे पास? root A square plus X square फिर product अब यहाँ पे root X root X होता है ना? तो root X का क्या होता है? 1 upon 2 root X तो 1 upon 2 root X X की जिए कौन है? A square plus X square ठीक है? हो गया? अब हम इसकी बात करेंगे A square constant है तो 0 X square का अपने पास कितना हो जाएगा? 2X तो अब जब हम इसको क्या करेंगे? calculate करेंगे तो हमारे पास देखो क्या value आएगी? उपर कितना है? 2X नीचे आप देखो ये value और ये value सेम है और दोनो root के अंदर है तो root और root क्या हो जाएगा? X हो जाएगा तो ये कितना होगा? 2 A square plus X square तो 2 से 2 cancel तो हमारे पास जो derivative आया वो हमारे पास क्या है? dy by dx और ये कितना होगा? X upon A square plus X square ये हमारा क्या हो जाएगा? derivative हो जाएगा किसका log root A square plus X square ठीक है? तो इस तरीके से हम इसको क्या कर सकते हैं? differentiate कर सकते हैं बस ये समझना है कि पहला हमारे पास function क्या है? फिर next जो X की जगे है फिर next उसमें X की जगे क्या आ रहा है? वो हमारे पास यहाँ पर आएगा और हम बिल्कुल chain rules से इसको क्या कर देंगे? differentiate कर देंगे अब हम लेते हैं next question अब next question में हमारे पास क्या है? next question हमारे पास है Y is equals to log X plus root A square plus X square ठीक है न? यहाँ पर Y is equals to log X plus root A square plus X square तो इसका जो differentiation है वो हमारे पास क्या होगा? dy by dx किसका करेंगे सबसे पहले? सबसे पहले तो हम log और इसका करेंगे तो direct differentiation कर देते हैं तो 1 upon X होता है X को किसने replace किया हुआ है? X plus root A square plus X square फिर किसका differentiation होगा? D upon dx X की जगे क्या है? log के अंदर X plus root A square plus X square अब हमारे पास इसका differentiation हो जाएगा हमने इसका क्या कर लिया? differentiation कर लिया log का तो 1 upon X आता है X को किसने replace किया हुआ है? इसने तो ये value X की जगे आ गई फिर into D upon dx ये value है इसका हम क्या कर लेंगे? differentiation कर लेंगे तो अब आप देखें D Y by D X हमारे पास क्या आएगा? 1 upon X plus root A square plus X square अब हम इसका differentiation करने जा रहे है तो आप देखो X का कितना हो जाता है? 1 ये तो 1 हो गया अब बात करते हैं किसकी? root X का क्या होता है? क्योंकि root के अंदर है ना root X का 1 upon 2 root X A square plus X square अब उस X में क्या था? उसका differentiation हो जाएगा तो क्या था? A square का 0 और इसका कितना हो जाएगा? 2X तो ये हमारे पास अंदर वाले टरम का differentiation हो गया फिर से X का कितना हो जाएगा? 1 root का क्या होता है? 1 upon 2 root X X की value ये है अब इस टरम का होगा तो A product में ही होगा अज जो अंदर है तो A square का क्या हो जाएगा? 0 और X square का अपने पास कितना हो जाएगा? 2X अब आम इसको calculate कर लेते हैं DY by DX तो हमारे पास कितना हैगा? 1 upon X plus root A square plus X square into तो यहाँ पे अपने पास कितना हो गया? 1 plus अब आप देखें 2X upon 2 into root A square plus X square ठीक है? 2 से 2 क्या हो गया? Cancel अब हम क्या कर लेते हैं? इसका LCM ले लेते हैं इसके नीचे 1 यूस करके ठीक है? तो हमारे पास क्या जाएगा? DY by DX 1 upon X plus root A square plus X square अब अंदर हमारे पास LCM लेंगे तो यह दो देखो 2 से 2 क्या हो गया? Cancel यह LCM आएगा root A square plus X square का root अपने पास इसमें क्या जाएगा? LCM ठीक है? क्या जाएगा? root आजाएगा तो यह मारे पास LCM आगया अब हम क्या करेंगे? यह 1 से multiply root A square plus X square और यह इससे divide हो गया तो X ही आएगा तो यहां से आप देख पा रहे हैं यह value और यह value दोनों सेम है तो क्या हो गई? Cancel हो गई तो finally हमारे पास इसका जो dy by dx हमारे पास आया है वो हमारे पास क्या आया है? 1 upon root A square plus X square यह हमारे पास किसका derivative हो जाएगा? log X plus root A square plus X square का derivative हमारे पास chain rule से क्या है? 1 upon root A square plus X square तो यह हमें क्या करना है? याद भी रखना है क्योंकि कई बार next अपन question solve करेंगे तो उसमें हमें direct भी इसको use करना पड़ेगा तो log X plus root A square plus X square का derivative क्या होता है? 1 upon root A square plus X square हमारे पास यहाँ पे होता है ठीक है? तो यह हमारे पास क्या हो गया? derivative हो गया chain rule से पहले log का हो गया फिर अंदर जो value थी उसका हो गया इसका 1 हो गया root का 1 upon 2 root X की तरह हो गया फिर जो अंदर value थी product में उसका derivative LCM ले लिया यह दोनों आपस में क्या हो गया? cancel और यह हमारे पास इसका derivative आ गया तो इस तरीके से हम क्या कर सकते है? इसको solve कर सकते है chain rule से अब हम बात करते है next question की अब हमारे पास देखो next question है y is equal to ठीक है? log root 1 plus sin X upon 1 minus sin X और क्या find करना है? dy by dx at x is equal to pi by 3 हमें इसका derivative find करना है और derivative find करने के बाद pi by 3 put up करके value x की और उसकी value find करनी है ठीक है? तो यहां से आप देखें हम इसका derivative करेंगे तो मैं आपको एक बात बता देता हूँ यहां पे y is equal to log अब ध्यान देंगे 1 plus sin X upon 1 minus sin X इसकी power कितनी हो जाएगी? 1 by 2 हो जाएगी कैसी हो जाएगी? क्योंकि यहां पे आप देखो root लगता है तो 1 by 2 log के अंदर a की power b होती है तो b इसके पीछे आ जाता है ताकि आपको calculation थोड़ी easy हो जाएगी तो 1 by 2 log और 1 plus sin X upon 1 minus sin X यह हमारा function यह constant है तो जब अपन differentiation करेंगे with respect to X तो हमारे पास क्या आएगा? dy by dx तो यहां से आप देखो 1 by 2 इसका तो होगा नहीं अब हम करते हैं किसका? log का अभी बताया था 1 upon X तो 1 upon X का मतलब 1 plus sin X upon 1 minus sin X यह हमारे पास क्या हो गया? इसका हो गया first फिर into में किसका करना है? d upon dx जो अंदर वाली टरम है 1 plus sin X ठीक है? upon 1 minus sin X अब हम इसका derivative करेंगे ठीक है? तो यहां से आप देखें हमारे पास क्या है? dy by dx 1 by 2 अब यह term कहां चली जाएगी? उपर चली जाएगी तो यह क्या होगा? 1 minus sin X upon 1 plus sin X यह अमारे पास क्या हो गया? solution हो गया है यहां पर अब इसका हम क्या कर लेते हैं? solution कर लेते हैं ठीक है न? 1 by 2 सब के बहार है तो यहां पर अब आप देखो इसका कैसे होगा? u upon v से होगा किससे होगा? u upon v से तो v का square sin X 1 minus sin X का whole square इसका होगा नहीं 1 minus sin X अब किसका derivative होगा? u का u का derivative लिखना है तो u का derivative 1 का तो क्या हो जाएगा? 0 sin X का क्या हो जाएगा? cos X minus अब 1 plus sin X ऐसे कैसा? अब किसका? 1 minus sin X का v का होगा? ठीक है? तो minus के cos X ठीक है? यह हमारे पास आगया अब क्या करेंगे? dy by dx अब ध्यान दें आप हमारे पास क्या आगया? 1 by 2 1 minus sin X upon 1 plus sin X ठीक है? into इसको इससे multiply कर दें तो यह क्या आगया? cos X और यह minus sin X और cos X और यह कितना हो गया? minus minus से plus तो यह cos X और minus से sin X और cos X और upon में जो value है वो हमारे पास कितनी है? 1 minus से sin X का whole square ठीक है? अब यहां से देखो 1 minus sin X और यह 1 minus sin X का square से यह क्या हो गया? cancel हो गयी ठीक है? तो यहां पे हमारे पास क्या बच गया? last term यह बच गई 1 upon 1 plus sin X ठीक है? अब यहां से आप देखो क्या-क्या? कौन-कौन से टरम? यह हमारे पास minus minus क्या हो गया? plus ठीक है? यह टरम हमारे पास minus minus plus होने से यह plus ही रहेगी क्योंकि यह minus minus plus पे ले हो गया plus का हैगा तो यह हमारे पास क्या हो गया? cancel हो गया यह कितने हो गये? हमारे पास है 2 cos X upon 1 minus sin X यह टरम हमारे पास है बच गई यहां ठीक है? अब यहां से आप देखें हम मैं फिर से repeat कर देता हूँ फिर अपन इसको आगे calculate करेंगे हमने 1 by 2 पीछे ले लिया फिर लोग X का किया तो 1 upon X यह टरम उपर चली गई इसको अब किसका करेंगे? 1 plus sin X upon 1 minus sin X का तो यहां पे V square फिर V U का differentiation 1 का 0 इसका cos X और 1 plus sin X और इसका minus cos X अब यहां पे इसको product कर दिया यह इससे क्या हो गया? cancel उपर क्या बच गया? 2 cos X और नीचे 1 minus sin X अब हम जब हम इसका differentiation देखेंगे तो हमारे पास क्या आ रहा है? D Y by D X कितना हो गया? 1 by 2 तो यह तो कितना हो गया? 2 cos X अब आप देखो 1 plus sin X और 1 minus sin X हमारे पास क्या होता है? 1 minus sin X और 1 minus sin X अब हमारे पास क्या होता है? 2 से 2 cancel यह हो गया cos X तो यहाँ पर देखो cos X 1 minus sin X हमारे पास क्या होता है? cos X यह cos से cos से cancel ठीक है? 2 से 2 तो क्या हो गया था? cancel हो गया था 1 upon cos X तो यहाँ से हम यह कह सकते हैं कि हमारा जो dy by dx है? वो हमारे पास क्या आगया? सेक X आगया क्या आगया? सेक X तो यह तो हो गया हमारा derivative chain rule से अब हमें value find करनी है तो at x is equals to pi by 3 तो यहाँ से आप देखें dy by dx किसके उपर? x is equals to pi by 3 पे तो यहाँ लिख देंगे सेक pi by 3 तो सेक pi by 3 का मतलब होता है सेक 60 degree सेक 60 degree की value हमारे पास कितनी होती है? 2 होती है कितनी होती है? 2 क्योंकि cos 60 degree की value कितनी होती है? 1 by 2 तो सेक 60 degree की value कितनी हो जाएगी? 2 reciprocal होता है ठीक है? तो यहाँ से value कितनी आ जाएगी? 2 आएगी तो इस तरीके से हम यह questions क्या कर सकते है solve कर सकते है chain rule से और आगे भी value put up करनी है तो हम उसको put up कर सकते है अब हम next type के questions देखते है हमारे पास क्या है अगला question y is equal to root sin x है ठीके ना y is equal to root sin root e to the power x है ठीके ना और y is equal to root x square plus x plus 1 अब देखो इस तरीके के हमारे पास questions है root के अंदर तो यहां से हम क्या देखेंगे differentiation with respect to x तो सबसे पहले हम इस समझना है root आ रहा है बार तो इसका मतलब पहला function root x के तरीके से फिर उस x की जगे कोन आ रहा है sin x तो सेकंड हमारे पास कोन है sin x तो यहां पे dy by dx पहले किसका differentiation होगा complete root x के तरीके से होगा फिर into अंदर कोन है उस x की जगे sin x तो अब हमारे पास किसका हो जाएगा sin x का तो dy by dx root x का क्या होगा one upon two root x x की जगे किसने ले रखी है sin x ने अब sin x का क्या हो जाएगा cos x तो हमारा जो derivative है वो हमारे पास क्या आ गया dy by dx is equals to cos x है upon two root sin x तो यह हमारे पास क्या आ गया derivative है किसका root sin x का अब यहां पे इस question में और इस question में देखें फरक क्या है ठीक है तो यहां पे हम बात करेंगे इस question के derivative की तो यहां से आप देखेंगे कि हमारे पास जो differentiation है वो क्या होने वाला है अब आप देखो इसके अंदर हमारे पास क्या है root e to the power x है ठीक है ना यही हमारा question है तो यहां से सबसे पहले root आ रहा है तो d upon dx किसका root sine root e to the power x तो यह तो पहले function का derivative हो गया into अब इसमें x की जगे क्या है root के अंदर x की जगे क्या है यह पूरी term है की नहीं है तो यह अपने पास क्या जाएगा sine और यह root e to the power x अब इसके अंदर क्या है इसमें sine x की जगे कितना है root e to the power x तो d upon dx क्या है मारे पास root e to the power x और इस root के अंदर x में क्या है d upon dx e to the power x तो यह सारे functions है पहला root में फिर sine में sine में x की जगे क्या है root e to the power x और root के अंदर फिर क्या है e to the power x तो इस तरीके से हमारे पास यह सारे function होंगे और अब हम इसको क्या कर लेंगे? derivative root x का 1 upon 2 root x sin root e to the power x यह तो खतम क्यों? क्योंकि हमारे पास इसकी value कितनी थी? root x का 1 upon 2 root x x की टर्म कितनी है? sin root e to the power x अब sin x की टर्म कितनी है? e to the power root x इसका भी हो गया root x का 1 upon 2 root e to the power x क्योंकि इसमें x की टर्म कितनी है? e to the power x और e to the power x का e to the power x सब हो गया अब हम इसको लिख लेते हैं तो यहां से आप देखेंगे कि हमारे पास क्या हो गया? dy by dx अब product करोगे तो यह तो e to the power x आ गया यह cos root e to the power x आ गया और नीचे हमारे पास कितने हो गया? 2 to the power x और यह root e to the power x और यह root sin root e to the power x अब यहां पर देखो यह e to the power x है यह root e to the power x है इसको 2 times लिख लेंगे root e to the power x और root e to the power x तो एक root क्या हो जाएगा यहाँ पे, cancel हो जाएगा, e to the power x, root e to the power x, और cos root e to the power x, अपन में कितना है, 4, root e to the power x, और sin root e to the power x, तो यह से cancel, जो final derivative है, वो हमारे पास क्या आ जाएगा, वो जाएगा, root e to the power x, और cos root e to the power x, अपन 4, root sin root e to the power x, तो यह हमारे पास क्या आ जाएगा, derivative आ जाएगा, किसका, इस function का, ठीक है, तो इस तरीके से हम इसको क्या कर सकते हैं, solve कर सकते हैं, ठीक है, अब next question देखते हैं, हमें क्या गीवर इसमें, हमारे पास है, y is equals to root x square x plus 1, ठीक है, तो यहाँ पे differentiation with respect to x, तो क्या हो जाएगा, dy by dx, पहले किसका, d upon dx, root x square x plus 1 का, अब root के अंदर x की जाएगा कौन है, d upon dx, x square x plus 1 का, तो हमारे पास क्या हैगा, dy by dx, तो यह अपने पास root x का, 1 upon 2 root x square x plus 1, ठीक है, यह product में, into, अब इसका x square का, 2x, x का 1, constant का 0, तो अब हम यहाँ पे क्या कह सकते हैं, dy by dx, हमारे पास क्या हैगा, 2x plus 1, upon 2 root x square x plus 1, यह हमारे पास इसका क्या जाएगा, dairy, वैटिवा जाएगा, इस function का हमारे पास, इस तुरीके से हम क्या कर सकते हैं, solve कर सकते हैं, questions को, अब हम next question लेते हैं, हमारे पास, y is equal to, जैसे 10, ठीक है ना, sine, root x आ गया, अब ऐसे questions को, किस तरीके से अपन क्या करेंगे, solve करेंगे, ठीक है, दूसरा हमारे पास question है, y is equal to sine, cos x square, तो इसको में chain rule से कैसे solve करेंगे, differentiation with respect to x, क्या होगा, dy by dx, बहार से start करेंगे, तो 10 होता है, तो 10 x की तरह है, first, फिर x में क्या है, sine root x, फिर sine में x नहीं है, root x है, तो root x, तो three functions होगे, एक तो 10, sine और root, तो यहाँ पे differentiation, d upon dx, तो यह कितना होगा, 10, sine root x, फिर d upon dx, किसका, sine root x का, फिर d upon dx, किसका, root x का, तीनो functions का, अलग-अलग derivative हो जाएगा, तो हमारे पास क्या हो गया, dy by dx, तो यहाँ पे देखो, तो 10x का क्या होता है, sec square x, x को किसने replace कर रखा है, sine root x ने, यह तो same आएगा, फिर sine x का क्या होता है, cos x, x की जिगे कौन है, root x, फिर root x का, one upon two root x, तो हमारे पास जो derivative आजाएगा, वो आजाएगा, dy by dx, तो इसको सबको product कर देते हैं, तो यह क्या हो गया, sec square sin root x into cos root x, upon में two root x, इस तरीके से हमारे पास यह क्या हो जाएगा, derivative हो जाएगा chain rule से, ठीक है, अब हमारा next question है, उसको हम discuss कर लेते हैं, यहाँ पर देखो, जो हमारा second question है, वो हमारे पास क्या है, y is equals to sin cos x square, तो यहाँ से आप देखो, कितने function है, पहला sin, दूसरा फिर cos, और तीसरा x square, तो differentiation with respect to x, तो क्या हैगा, dy by dx, सबसे पहले पहला function, कौन सा, sin, cos x square, ओके, फिर into, d upon dx, इसमें x की जगे क्या है अपने पास, cos x square, और फिर इसमें क्या है, cos में x की जगे, x square, तो यह हमारे पास आगया, अब हम इसको derivative कर लेते हैं, इसके derivative में क्या आएगा, sin x का क्या होता है, cos x, तो यह तो cos, अब x की जगे क्या है, यह यह आएगी value, क्योंकि यह पहले से put up है, अब यहाँ पे क्या है, cos का minus sin x, तो x की जगे x square, और x square का 2x, तो हमारे पास जो final derivative आया, वो हमारे पास से क्या निकल के आगया, यह minus, यह 2x, तो minus के 2x, और यह हमारे पास कितना है, sin x square, और यह term हमारे पास क्या है, cos x square, तो यह हमारे पास क्या हो गया, इस function का derivative यहाँ पे हो गया, तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, derivatives कर सकते हैं, ठीक है, अब हम बात करेंगे किसकी, कुछ और functions की, ठीक है न, जैसे, y is equal to e to the power root sin x, y is equal to e to the power tan inverse x का whole square, अब ऐसे questions है, अब हम उसको किस तरीके से differentiate करेंगे, देखो, e to the power x होता है, ठीक है, तो x की जगे कौन आ रहा है, root आ रहा है, तो दूसरा function कौन हो गया, root x, पहला e to the power x, दूसरा root x, और root के अंदर x की जगे कौन आ रहा है, sin, तो यह तीसरा function हो गया, यहाँ पे e to the power x आता है, तो पहला function e to the power x, x को किसने replace किया हुआ है, tan inverse x के whole square ने, तो दूसरी वाले term कौन सी होगी, दूसरा function, x square हो गया, और फिर x में कौन है, tan inverse x, तो इसमें 3 functions हो गया, तो पहला पन differentiate करते हैं, differentiation with respect to x, तो क्या हैगा, देखें, dy by dx, किसका, d upon dx, e to the power root sin x, हो गया, फिर d upon dx, e to the power x होता है, उसमें x में कौन है, root sin x, root के अंदर x होता है, x की जगे कौन है, sin x, तो यह हमारे पास है sin x, अब हम इसको क्या कर लेंगे, differentiate कर लेंगे, dy by dx, e to the power x का, e to the power x, x को किसने replace कर रखा है, वो सेम आएगा, फिर root x का, one upon two root x, यानि two root sin x, और sin x का हमारे पास क्या हो गया, cos x, तो अब हमारे पास जो derivative आया, वो हमारे पास क्या है, देखें, यह हमारे पास कितना है, उपर product हो जाएगा, तो यह हो गया, cos x, और e to the power root sin x, अपान two root sin x, तो यह हमारे पास क्या आजाएगा, इस function का derivative निकल के आजाएगा, तो इस तरीके से हम यह derivative कर सकते हैं, अब हम बात करते हैं किसकी, second वाले की, second वाले में देखो, वो ही three functions अपन सेट करेंगे, तो dy y dx, तो देखो, पहला, d upon dx किसका होगा, e to the power tan inverse x के whole square तीक है, फिर into d upon dx, e to the power x में कौन है, tan inverse x का whole square है, into d upon dx कौन है, tan inverse x है, तो यह हमारे पास three functions है, अब हम इसको derivative करते हैं, इसका derivative, dy by dx, तो देखो, e to the power x का, e to the power x, इसको हमें change करना ही नहीं है, यह same रहेगा, into tan inverse x का square, यानि यह x का square है, तो कितना हो जाएगा, two tan inverse x, यानि x square है क्या होता है, two x, तो इसका कितना हो जाएगा, two tan inverse x, और tan inverse x का one upon one plus x square, तो अब हमारे पास जो final derivative है, वो हमारे पास क्या है, उपर product कर दो, two tan inverse x आ गया है यह तो, ठीक है, और यह e to the power, tan inverse x का, whole square, और upon में, one plus x square, तो यह हमारे पास इस function का क्या हो गया, derivative हो गया, किससे, change rules, इस तरीके से, हम इस question को क्या कर सकते हैं, solve कर सकते हैं,